पुराने साधारन कपड़े पहने एक महिला ने एक फैंसी रिस्टरा में प्रवेश किया सभी ग्रहाग जो पहले से वहाँ बैठे थे उसे तिरसकार भरी द्रश्टी से देखते हैं वह महिला फटी पुरानी ड्रेस पहने हुए थी और देखने में गरीब लग रही थी महिला ने घराते हुए उसकी और देखा और पूछा कि क्या ये ताज भूजनल है डाइनिंग हॉल में मौझूद लोग काना फुसी करने लगे और उनमें से कुछ ठाहा के लगाने लगे परिचारिका ने देनिस देस्ट से महिला की और देखा और बोली आप सही कह रही हो ये है तो पर आप क्या चाहती हो मेडम तुरंत वे अस्तापक को बुलाओ असंतुस्ट ग्रहाकों में से एक चिलाया मैंने यहां पहले से एक टेबल इसलिए नहीं बुक कराई है कि कोई भिकारी मुझे खाते हुए देखे महिला ने अपना सिर नीचे कर लिया और धीरे से बोली मैं तुम्हारा ज़्यादा समय नहीं लूँगी बेटा मेरा केवल एक अनरोध है कि आप इस तरफ आईए परिचारिका ने अनिच्छा से बुझूर्ग महिला को अंदर आमंत्रित किया वो बस किसी तरह उसे बाकी गरहकों की नजरों से दूर ले जाना चाहती थी अगर मैं तुम्हारी जगे होती तो मैं सिक्यूरिटी को बुला कर उसे बाहर का रास्ता दिखाती आपने देखा कि कैसे उससे बद्बू आ रही है वो एक बुरा सपना है ये सब बोलकर वहां बैठे लोगों ने अपनी भावनाओं को बिल्कुल छुपाया नहीं महिला मिठाईयों के सोकेस में गई और काफी देड़ तक उसे देखती रही वेटर उसे देखकर हस रहे हैं वह कह रहे थे कि अगर वह यहां मुफ्ट में खाने की उम्मीद करती है तो उसे कुछ नहीं मिलने वाला है ऐसा लगता था कि महिला ने उनकी बातों पर ध्यान नहीं दिया महिला बोली मुझे बताओ बेटा क्या लेमन केक को केवल आधा खरीतना संभाव है इसकी लागत क्या है मेरे पास दस-दस की सतरा नोटे है उसने हाथ में कुछ मुड़े तुड़े पुराने नोट दिखाते हुए पूछा वेटर्स ने बामुस्किल हासी रोकी मैडम मुझे नहीं लगता कि आपके पास इस केक के एक टुकड़े के लिए भी परयाद पैसा है यह केवल केक नहीं है बलकि हमारे महराज शेफ दौरा किया गया कला का काम है इसके अलावा हम इसे आधे में नहीं बेचते हैं गरीब महिला सरमसार हो गई उसे ऐसा लगा कि उसके अंदर कुछ तूट गया हो दीरे दीरे वह निरास कदमों से चलते हुए बाहर निकलने लगी अचानक उसे रिस्टोरा के कोने में अपनी पत्नी की बगलें बैठे सैन वर्दी पहने एक व्यक्ती ने बुलाया मेडम करपय यहां आओ आओ आप बहुत निरास लग रही हैं कुछ हुआ है उसने चेहरे पर मुस्कान के साथ पूछा मेरी बेटी वह बहुत बीमार थी जब वह बच्ची थी तो हम इस रिस्टोरेंट के पास से गुजरते थे और वह काफी देड़ तक दुकान के खिड़कियों को देखती रहती थी हमने एक दिन यहां लेमन केख खाने का सपना देखा लेकिन फिर वह बिमार हो गई मेरे पती चले गए और हम दोनों का पेट पालने के लिए मुझे नौकरी करनी पड़ी मेरे पास इलाज जारी रखने के लिए पैसे नहीं है इसलिए अब मैं उसके लिए कुछ भी नहीं कर पा रही हो तो मैंने सोचा कम से कम उसे ये केख ही दिला दूँ लेकिन मेरे पास केवल दस की सतरा नोट है इतना कहते हुए उसके आँखों से आसु बह निकले बिना किसी हिचकी चाहट के उस हौजी ने वेटर को बलाया और उसे अपने खर्च पर महिला के लिए एक पूरा लेमन के पैक करने को कहा उन्होंने महिला से कहा आज सतरा साल हो गए हैं जब हमने अपने बेटे लक्ष को खोया था एक कार्द रगटना में उसकी मृत्य हो गई थी मैं और मेरी पत्नी कुछ नहीं कर पाए हाला कि हुए एक डॉक्टर है आपके पास में सतरा नोट है और मेरा बेटा सतरा साल का था ये उपर वाले का इसारा नहीं तो क्या है फौजी की पत्नी ने गरीब महिला को अपना बिजनेस काड़ दिया और बेटी की इलाज मदद करने का वादा किया जब वेटर महिला के लिए लेमन केक लेकर आया तो महिला के चेहरे पर एक करत्त की मुस्कान आ गई उसने फौजी और उसकी पत्नी को धन्यवाद दिया और वहाँ से चली गई इस गटना के बाद रिस्टोरेंट में सभी खामोस थे सभी को उस फौजी ने एहसास दिला दिया था कि पैसों से भले ही वो महिला गरीब थी लेकिन वहाँ बेठे सभी लोग विचारों से और दिल के गरीब थे सिवा उस पौजी दमपती के अब वहाँ किसी को भी हासने का मन नहीं कर रहा था दोस्तों किसी भी गरीब को गरीब नहीं समझना चाहिए उसकी वो गरीबी कैसे आई वो सोचना चाहिए दोस्तों तो अगर एक कहानी आपको कैसी लगी कमेंट में जरूर बताईएगा और किसी भी गरीब की मदद जरूर करिएगा दोस्तों मिलते हैं अगली कहानी में तब तक के लिए धन्यवाद प्लीस लाइक सब्सक्राइब और सेर माई चैनल